जहें दोस्तों स्वागत है आप सभी का UNS Masterclass के आज के इस फिर से एक नए वीडियो में दोस्तों ये हमारा Class 3 का वन सोट शिरीज का आज का ये नए वीडियो जो की प्राइक्ता को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है हाँ दोस्तों बिल्कुल आप सही heading और thumbnail को देखा है अगर आप इस वीडियो को complete कर लेते हैं तो आपका वोड एक्जाम में एक वीक नमबर चूटने वाला नहीं है दोस्तों इस वीडियो में हम प्राइक्ता के तमाम टॉपिकों को और कोशन को complete करने वाले हैं अता दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नहीं है तो चैनल को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक सेयर और जितना ज्यादा हो सके आप सब्सक्राइब करने का कश्ट करें ताकि हम लागतार जो एक्जाम को लेके आपके जितने भी समय बचे हैं उसमें हम आप तक और भी ऐसे बैतरीन वीडियो को पहुचा सके दोस्तों चलिए आपकी समय बहुत बहुमुल है इसको ना जाया करते हुए वीडियो को सुरू करते हैं सबसे पहला हमारे सब्सक्राइब सवाल यही आ अब सवाल सर मेरा सिंपल सा है कि प्राइक्ता होता क्या है तो हमने का किसी भी घटना के ध्यान से सुनिएगा किसी भी घटना के घटित होने की संभावना को किसी भी घटना के घटित होने की क्या संभावना को हम लोग प्राइक्ता कहते हैं आइंदा कभी कोई पूछता है कि बताए प्राइक्ता क्या है लाड लो तो अब बता दीजेगा आप कोईदम सिंपल से सब्दों में कहना है किसी भी घटना के किसी भी घटना के घटित होन की संभावना को हम लोग प्राइक्ता कहते हैं अब ये क्या है सर मैंने का लाडले कुछ example को देखते हैं जैसे मेरी बात ध्यान से सुनिएगा जैसे आप एक सिक्के को जब उच्छालते हैं जब cricket match अक्सर खेलते होंगे न तो जब आप एक सिक्के को उच्छालते हैं तो शिक्क हे उच्ðालेंगे तो क्या-क्या संभावना ना या तो आप कहोगे व्हाGu सर या तो हेड आएगा या सर $ सर टेल आएगा हमने कहां की इसके अलावा भी कोई झाल है दो यही संभावना का मतलब ही होता है प्राइक्ता द्यान से सुनो अगर आइंदा कोई पूछ देता है मेरे लाडलों से कि प्राइक्ता क्या है तो आपको कहना है किसी भी घटना के घटीत होने की संभावना को हम प्राइक्ता कहते हैं ठीक है दोस्तों बढ़ते हम लोग next page क और क्या कहता है द्यान दीजेगा नेक्स पेज में वीडियो को पॉज करकर के लिखने का प्रयाज करेंगे ठीक है दोस्तों तब जाके बहुत बहुत बेतनी आपको समझ में आगा देखिए आता है प्राइक्ता से जुड़े हुए मात्पून पद सबसे पहला जो पद है वह अगर आप उच्छालते हैं तो सिक्का में क्या सकता है या तो हेड आ सकता है या तो क्ल संभावना कितनी है तो आपको दो इसी को लाड़ ले करते हैं कुल संभाव पई नाम को हम लोग एनेस लिखते हैं क्या लिखते हैं एनेस अथार एनेस बराबर यहां पे क्या हो गया तो आपका यह सर्दो हो गया ठीक किसी पर कर मैं फूपेड पूशता हूं माल लिए पासा के बारे में मैं पूशता हूं अगर मैंने पासा को काम क्या पासा समझते हो ना जिसको आप लोग डाइस कहते हो कभी-कभी आप नॉर्मल आम बोल चल के बासा मैं इसको छक्का कहते ह है जैन्य वह रहीं पासा क्या है जब पासा को ला सकता है या तो तीन है सकता या तो थी कितनी समझाव परिचने हो गया थे का सर एक दो तीन चार पांच छो यहां कुल समय परिनाम छो हो जाएंगे ठीक इसी परकार मेरी बात ध्यान सुनिए आप गया है किसी ट्रेन को पकरने के लिए ट्रेन को पकरने के लिए गया है तो यहां क्या समभावना है यहां दो समभावना है या तो आप ट्रेन को अगर कोई पूछेगा कुल संभवपई नाम इसी कुल संभवना को यह लोग कुल संभवपई नाम के नाम से जानते हैं बरते दोस्तु नेक्स पॉइंट की ओर काफी वीडियो काफी बेतर आपके लिए साबित हो सके क्या कह रहा है देखिए प्राइक्ता की सीमा यानि कि limitation of probability द्यान सुनिएगा limitation of probability कहने का क्या मत्लब होता यह लाडले जैसे अब icon देर पहले आपने क्या पढ़ा था आपने पढ़ा था कुल पढ़ा बतए तो जली से आपने पढ़ा कुल संभा पईनाम क्या होता है तो सर किसी भी घटना के घटित होने कि उसी को कुल संभाव पईना म कहते हैं अब माल लिजे इसी में एक और टॉपिक आ जाता किसी घटना किसी ध्यान सुनिएगा कोई टॉपिक है किसी घटना किसी घटना ई के घटित होने की संभावना घटित होने की क्या संभावना ध्यान सुनिएगा घटित होने की संभावना यानि आपसे कोई प्यारा सबात आप कहते हैं क्या कहते हैं जैसे अभ मेरी बात समझेए मैं ने कहा कि अगर आपने एक सिख्य को उच्खाला तो कूल संब प्रिणाम कितने होंगे तो आपने कहते हैं अगर जब मैंने कहा कि किसी घटना ए के घटित होने की संभावना, यानि अगर मैंने कह दिया कि सिक्का उचलने पर हेड आने की संभावना क्या होई, तो हेड बता यह तो कितने बार आता है, तो एक बार तो यहाँ एनी कामान हो जाएगा वन, एनी कामान क्या हो जाएगा वन, ठी किसी परकार आपने पासा को फेका पासा में एक दो तीन चार पांच यह आता है मैंने कहा कि इसमें बते कोन-कोन आफेगा या तो दो या तो चार या तो चो तो फिक्स घटणा की बात करें ना उसी को प्राइक्ता क्या है तो कहते हैं जैसे इसी संभावन tut EEG कई ते हैं अगला फॉइंट खैना से उड़ा कुछ मौत्पून पद में हमने क्या बात किया इसाइक से चुड़ेग। में सबसे बहला था कुल संभाइब पईणाम, यानि किसी भी घटना जब घटित होता है, तो क्या-क्या हो सकता था, यानि सिक्का उचाले तो याथ हेट या तो टेल, तो कुल संभाइब याँ कितने हो गए, और पासा को उचाला तो एक दो तीन चार पांच है कुछ भी आ सकता है तो कुल समभाधाना में पर करने जाएगी तो यहां कुल कोई क्यता है लेकिन अगर कोई कहता है कि किसी घटना के घटी तोने की घटना कहेगा एक हैड़ के पर और और हैं believers पन हो जाएगा इसी परकार अगर कोई आप सभाना यहां तो मैच को आप जीट जाए though दूसरा ऐखने शचाए रवर हो सकता है तो यहां लिख दिने लिख दिने लो मैंने लिख लिख लिए मैंने का बड़ावर या निए तो अब मैंने पूछा यह का मान क्या होगा तो तुम्हों मतलब कुल पईना दो जीत सकते हैं यह तो यह हो गया से लेकिन अगर हम पूछ दें कि मुझे जीतने की संभावना क्या होगी तो यहांپर और A2 का मान हो जाएगा 1 क्या हो जाएगा 1 अब इस इस्तिति में जब आपको प्राइक्ता निकालने होगी लाड़ ले तो यहाँ पर एक सुत्र का आप लोग सहारा देते हो जिस सुत्र भीवियाई सुत्र है लाड़ ले यह होता है PE बराबर A2 बठा NS यानि किसी भी घटना के जब आप घटित होने की जब प्राइक्ता पुछा जाता है ना तो उस घटना की संभावना बटा कुल संभाव पही ना क्या उनुपात की यह बराबर होता है चली इस पर सवाल खुब पूछे जाएगा आप बरते हैं दोस्तों इसकी प्राइक्ता के सीमा क्या काता है यानि Limitation of Probability तो द्धेभाव स शुनिएगा प्राइक्ता का महान मान लिए एक से या बढ़ाबर होता है और यानि एक से बोलना चाहिए ना कि सवर आप क्या करना चाहरा है याणि प्राइक्ता का मान कभी भी एक से कब sent il होना चाहिए अब कउगे सम का एक से अधीक नहीं होगा यानि आपकी जो सवाल बहुत प्यारा सा है निम्ड में कौन प्राइक्ता का मान संभव नहीं है तो option A है एक बटा दो option B है एक बटा तीन option C है दो बटा तीन option D है तीन बटा दो ऐसे situation बच्चे confused हो जाते हैं कि answer क्या होगा तो लाद ले आपको पहले पकरना है कि किसका मान जीरो से एक से बड़ा तो नहीं माइनस में है क्या नहीं सर माइनस में नहीं है तो पहला फिर रूल तो हमारा खतम हो गया अब चेक करना है कि एक से बड़ा है क्या तो एक से बड़ा करने चेक करने का तरीका लाट ले क्या है पता है एक तो सीरे आप पहचान लोगे एक से जाला हो तो सीरे पहचान लोगे लेकिन अगर बटा में आ गया ना तो इसका तरीका होता है कि अगर आपका अंस जो है ना वो बड़ा हो जाए हर से उपर वाला अगर बड़ा हो जाएगा ना तो समझ जाना एक से इसका मान जादा होग देखिए इदर एक बटा दू अंस छोटा है ना तो समझे इसका इमान एक से कम होगा छोड़िए एक बटा तीन अंस छोटा है ना इसका इमान एक से कम होगा दू बटा तीन अंस छोटा है ना इसका इमान एक से कम होगा तीन बटा दू देखिए अंस बड़ा हो गया ना या एक से बारा देखना है तो लाडले मेरे दिल के टुकरो माइनस कहीं दिख रहा है नहीं सर यह फेल हो गया एक से बारा जीरो पॉइंट सेवन यानि एक से छोटा है दो दसमलों पात सरी तार हाई एक से बारा है ना यानि ऑप्शन बीस दा राइट एंसर परसेंटेज से कोई फरक परता हुरता नहीं है और यहां देखिया है उनस तो छोटा है ना तो बाते खतम किजिए बरते हैं दोस्तों न्यू टॉपिक क्योड वीडियो को पॉस करकर के लिखेते चलिएगा और हाँ दोस्तों अगर आपके अंदर इस बार बोर्ड एक्जाम में आग मचाने का अलका मचाने का किसी परकार को आप चाहते हैं कि आपके बोर्ड इजा में एक भी कोशन ना चुटे तो दोस्तों यह आपके लिए बेतर प्लेट पार में आट से दस दिनों की तैयारी में आप चाहें तो अपना मैत में 80-85% का स्कोर खरा कर सकते हैं देखिए हमारे पास अ सबसे पहला क्या होता है तो पहला होता है लाड़ले संभौ घटना दूसरा कौन सी होती है तो दूसरा को कहते हैं ऑस्ट गटना तो अगर कोई घटना भी कहते हैं अब यह क्या सर तो लाड़ ले सुनो और नीश्चित घटना भी बीई है बढ़िया से सुनो कोई पूछेगा घटना thigh कितने परिकार के होते हैं, दो एक संभावगतना, दूसरा आसंभावगतना, संभावगतना के αहंभावगतना को अनिश्चिद घटना, लाडले संभावगतना को आम लोग लिखते हैं PE के दिवारा, PE लिख ही लिखा रहे तो मतलब समझ जाएगा यह है संभाओगटना और आसंभाओगटना को लिखते है PE' इस जैसे ही आपको फहनी लिका मिल जाया है समझेगा आसंभाओगटना यहां से ध्यान देने योगी क्या बात है तो यद रखिएगा संभाओगटना की जो प्राइक्ता होती है तो वो होती है याद रखेगा किसी भी निश्चित घटना कह दे या संभाव घटना कह दे इसकी प्राइकता क्या होती है और कोई कह देगा और संभाव घटना की प्राइकता क्या होती है तो कहिएगा सुनने यानि जीडो याद रखेगा अब ही भी आई सवाल है तो यहां से एक बहुत ग्रो एक और जीरो जोड़िएगा तो एक नहीं आ जाएगा इसका प्रियों खूब बढ़िया बढ़िया सवाल में करते हैं जैसे आपको कहा देगा यदि किसी घटना के घटित होने की प्राइक्ता एक बटा दू है तो इसके घटित नहीं होने की प्राइक्ता यानि पी यह मंदारी से बुलिए कि आप जानते हैं कि नहीं हां सर बिल्कुल जानते हैं तो बताएए पी इडैस का मान चेहे न तो पी इडैस रहने दीजिए बढ़ावर वान माइनस यह जिसको निकालना है उन रहने दीजिए अब बाकी को एक तरफ बेज दीजिए यानि वान थिक है पी का मान कितना दिया हुआ है तो कहिए गहाँ बट्टा टू घटाने आता है जब आप इसी को घटाते हैं तो दू एक मदू दू एक मदू माइनस एक बट्टा दू एंसर इस वान बाई टू क्या समझ में आ गया यानि कोई पूछेगा संभाव घटना और चैनला घटना इडेस है या जोगा या बरते हैं दोस्तों कॉस्चन में next क्या कहा रहे है यानि P का मान दिया हुआ है यानि संभाव घट नर दे दिया और कहरा पी-डेस निकाले मैं ने बोला ना भी ऐसे सवाल किया हो ना आप लोग पी-पलस पी-डेस बराबर value क्या होता है तो वन तुम्हें पी-डेस निकालने है न तो पी-डेस रहने दो तो 1 में से आपको घटाना है 0.05 को तो कुछ नहीं ऐसे 10 हमलों के घटाव आ जाएं तो उपर में double 0 दे दो 10 में से 0 गया 10 में से 5 गया 5 बच गया 9 और यहां एक दे दिया तो तो बचा 0 यानि answer is 0.95 देखिए तो option B is the right answer बढ़ते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट कंसेप्ट किया और क्या कहता है देखिए तर अगर वीडियो पसंद आ रही होगो तो प्रिलीज वीडियो को जरूर लाइक करें और अपने ज़्यादा ज़्यादा दोस्तों तक इसको share करने का कश्ट करें क्या कह रहा है प्राइकता पर लाट ले जो बोरिजा में जो सवाल पूछता है न वह डिसकली 45 कंट…. रदित का होता है ए कोई पूछेगा प्रायकता पर कितने काटीगरी के सवाल पूछे जाते है तो कहना चार सबसे पहला जो सवाल आता है वो सिक्का पर धारीत आता है, सिक्का जिसको आप क्वाइन कहते हो, क्या कहते हो, क्वाइन, याद रखना, सबसे बेला सवाल किस पर आता है, तो क्वाइन पर, दूसरा जो सवाल जो आता है, वो आता है, पासा, जिसको आप लोग प्यार से छाक्का कहते हो, और इसी को इंग वह आता है तास से जिसको हम लोग कार्ड कहते हैं इंगलिस में ठीक है दोस्तों यानि इन चारों पर आपको अबजेक्टिव और सब्जेक्टिव भर के मिलेंगे अब हम एक एक करके दोन सब को समझेंगे और सवालों को करने का प्रयास करेंगे सबसे पहला कैटेगरी हमारे बीच आ गया प्राइक सिक्का पराधारी सिक्का के बारे में पहले जान लिजे आप सिक्का देखे होंगे बच्पन में बहुत बड़ा खेलो होगा खेले हो की नहीं नहीं केले हो तो बहुत बढ़िया है एक होता है तेल यानि चित पट तो बहुँगा सिक्का में दो पाल कुल संभव परिणाम निकालने के लिए कोईगा ना कुल संभव परिणाम तो इसका सुत्र याद रखेगा यह होता है टू टू दी पावर एन वेर एन इस दर नंबर अप क्वाइन जहां आपका जो एन है न वह सिक्का है एन क्या है सिक्का देखिए इस पर कईसन सवाल पू आठव्सन से लिकना है तो कईसे बनेगा दू लिखना निकाल हो गया सिक्का पर कभी संभव परिणाम निकाला होगा तो क्राइविगा घ्राह्ते ओ walking टूदो गूर्णी और फो दूनाचास डूदो दूनाय आच्वी ले ले लो होई या निकाल'll King से तो डूटी पावर एन जा एन क्या है तो सिख्कों की संख्या अब आता है एक अगला कोस्टन कोस्टन नमर्ट देखिए एक सिख्के को उच्छालने पर पट आने की संभावना यानि टेल आने की संभावना निकाल लोगे कभी भी इसे सवाल आएगा तो आप इसे बट्टा आए देना और देखो कोई हो सिख्का को उच्छाल रहा है एक को लीख को देना है दूधा दूगर्फिकर को सिख्का को उच्छालने पर टथ दूगके पावर्टी सध्चार करने पर kullis समभाव प système बताइब निके क्याकरना है बतां ये जिए जब आप इए में स्थ प्राइक्ता ग्याद करें तो लाद ले जब तीनों को एक परिणाम निकालना था तो बट्टा दे दिए हैं अद दू के पर तीन उपर में क्या लिखेंगे तो बताओ क्या कराई एक साथ तीनों पर एक ही परिणाम क्या सकता है या तो तो फेल टेल टेल आ सकता है तीस्रा क्या कि जो दुनों पर सेम आजाए नहीं तो क्या को संभाव ना हुगा एक और एक दू तो उपर लिखेंगे दू उपर दू रहने दो अदू के पावल क्यूब का मान होगा आठ दू एक कम दू दू चाओ का एक बट्टा चार यानि ऑप्शन बीस दो राइट एंसर आपको और आपको स्वाल संभाव वर्पूर सुनने को मिलेगी इसके लिए नहीं होने चाहिए अब आगे आपका प्यारा चक्का इसको आप लोग पासा कहते हैं क्या पासा पासा लुडो खिलते होंगे न जी पासा में अगर हम पूछे सबसे पहला बात कि पासा जब फेगते तो तो क्या क्या आता है तो एक आ सकता है दू आ सकता है तीन आ सकता है चार आ सकता है पांच आ सकता है और छो आ सकता है आ सकता है ना अब अगर कोई पूछेगा कि बताइए पासा फेकते हैं तो कुल संभाव परिणाम निकालने का सुत्र क्या होगा तो लड़ले पासा में कुल प्रफूर कुल सुमभव प्रिणाम अगर कभी निकालना होगा ना इसका याद रखिएगा करो के फावर उन मतलब होता ओभुण है тपैस पासा मान किह अगर के सिखा को छालेगा सब्सक्राइब सबसे बहले कुल संबो परी नाम कैसे निगालते हैं, 6 के पपर 1, लिख दिए ना, अब क्या कर रहा है, सों संख्या आने की प्राइट था, तो सों संख्या क्या क्या सकता है 2 आ सकता है 4 आ सकता है 6, तो कए उपर लिख देंगे 3, उपर 3 नीचे 6 के पाइच 6 कर जाएगा तो एक बट्टा दू, option A is the right answer, बड़ते हैं question number two कियो, कर रहा है, एक पासे को फेकने पर, तो एक पासे को फेकने पर, तो एक दो, तीन, चार, पांच, छो, यहीं न आएगा, यानि कुल संभोपरी नाम कितना हो गया, तो 6 हो गया, तो अब क्या कर रहा है, दो नहीं आने की प्र हो जाएगा, पांच, और नीचे में कुल संभोपरी नाम 6, यानि option C is the right answer, बड़ते हैं अगले सवाल कियो, क्या कर रहा है, दो पासे को एक साथ फेकेगा, तो दो पासा, यानि 6 का पावर दू, कुल संभोपरी निकाल लिए, इन पासों के ऊपर, आने वाली संख्याओं का योगपल दोस आने, तो अगर दोस कव आएगा, जब आपके पासा पर या तो चार चो आजाए, या तो पांच, पांच आजाए, या फिर चो चार आजाए, या यही ना, और कुछ आ सकता है, क्या, नहीं, यही तीन संभावना है, यही ना, तो उपर लिख देंगे तीन, अगर आपको कुछी समझने में दिक्कत हो रहा है, आप अपने आपको साहित नहीं करेंगे, वीडियो को दुबारा देख लो, नहीं कुछ हो तो टू एक्स करके देख लो, लेकिन देखना जरूर, थैला, अब थैला पे आपको एक्जामें कुप सवाल मिलेगा, को देगा है, थैला में हौई रखल है, हाँ रखल है, कोने को निकाल लेंगे, तो याधरिच निकाल लेंगे तो इस की kya प्रैक्ता, तो अहिसन सवाल में पहले एनेस निकाल लिजेगा, एनेस मतलब कूल संभा पाई, हम सबको जोर लिजेगा, हैनी कोन होता है, जोन कह देगा ना की इसकी प्राइक था तो वही लिख दीजेगा बाकी आप निकाल लेंगे जैसे देखें वो सवाल है करा एक थैले में तीन सफेद चार लाल तता दो काली गेंद है जदी एक गेंद को यादरिच निकाला जाता है तब इस एक गेंद पहले एक काम करिए कुल संभव परिणाम न जोरेंगे तो चार तीन साथ अदू कितना हो गया नौ यहीं टोटल कितने समभव पर नाम होए तो नौ अब सुनिए अब हम देखते हैं एनी बराबर एनी बोले तो क्या कह रहा है यदि एक गेंद को यादरिच निकाला जाता है इसकी क्या प्राइकता है कि निकाली गई कि सफेद होने की प्राइकता सफेद होने की प्राइकता नहीं सफेद होने की संभावना सफेद होने की संभावना अब बताए तो जब सफेद होने की संभावना यानि बोलेते ना एनी एकदम आसान होता है निकालना सफेद काईगो है तो तीन लिग दीजे तीन अब सीधे लगाए इसलिए आपको प्राइक्ता पी ना निकालना है तो बताए तो आपको प्राइक्ता पी ब्रावर सूत्र का होता है तो आपको एगा एनी बाटा एनेस एनी बाटा एनेस अब बताए एनी का मान तो कितना है तीन है एनेस का मान कितना है नौ तो काटेंगे तो तीन है क बर साथ अदू नौ बट्टा नौ लिख देते हैं और कौन सी निकाली के गिंत सफेद हो सफेद कहा है तीन वह तो उपर देंगे तीन तीन एकम तीन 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 हो इनसर वह भाई थी को अता लाल होने की प्राइक था पहले कूल समय पर नो लाल कहा है चार इंसर हो वीडियो से कम्लीट करें और हां इस वीडियो का नोट्स आपको कहां मिलेगा इसको वीडियो के आउंत मैं आपको बता दिया जाएगा तास को लेकि आप ध्यान से सुनिए क्या कहा रहा है कि एक तास की गड़ी पहले तो आप तास समझ रहे होंगे दिवाली में खूब च फेको होता है आपका चाला रंग बात कर रहें लाल रंग होता है यहां इस अचिक होता है और चीडिया, केलिए रहे न, अगला, तो ये जो लाल पान देखते हैं न, ये होता है 26 गो, अग चीडिया कहेगोगा, सोरी, ये लाल पान 13 गो, और चीडिया भी कहेगो, 13 गो, फिर से सुनिये, पूरी तास की गड़ी में कितने पत्ते, यह वावन वाटनमक मतर treatment को लाल रंग और काला नन्वी किस चबसगाइंगे प्रेकार में देखने मिलेंगे एक हकोटा इसा इसे आपका इप आपके पति होता है न क्यांग गुलाम हो बाच्छा ऑठा हो इस Nahon एकएगो क होगा एक तो तो तास में जितने भी पति होता है ना उखएगो होता है तो चार चार गो लेकिन डिपेंड करता है अगर को देगा कि अगर तास की गड़ी से एक पत्ता निकाला गया है वो बताएं कि निकाली गई पत्ती लाल रंग की इक्का हो तो लाल रंग में कहेगो इक्का होगा एगो ई आएगो ई तो एक एक कहेगो गया दू कहेगा कि एक गड़ी से एगो पत्ता निकाला जाता है बताईए क्या प्राइकता है कि वो इका लाल पान का हो तो यहाँ अब ये दुन्नों नहीं होगा लाल पान में कहें होता है एगो अगर सोजे कुछों ना पूछे तो कहिएगा चारो सिर्दे किलर है देखिए अब तास पर कैस सुनिए इदर सबसे पहले एनेस का मान आपको दिया हुआ है कुल 36 दिया हुआ है सोड़ी एनेस का मान कितना दिया हुआ है और एक पत्ति याद्रिश निकाला जाता है काले रंग का बात्सा तो लाड़ले अभी बताईए आपने क्या पढ़ा काला रंग में दूग भाग ह बता एक बताईए यहां काले रंगा का बात्षा तो बात्सा कला रंग में 26 दोसा तुम जानते ओ पी केरावर क्या होता हैच्छी तरह से फेटी गईANी से एक पत्ता यादरिच निकाला जाता है कर रहा है कि इसकी क्या प्राइकता है कि निकाली गई पत्ती इका हो पूरा की बात कर रहा है तो निच्चे तो पहले कुल पईड़ा 52 हो जाएगा और इकाड़ा इका तो इका पूरे तास की गड़ी में कितना होगा तो आपका एकसर चार्ग होगा अब इसको काटने तो आता है काटने के बाद इसका कौन सा option होगा, option A होगा के B होगा, के C होगा, के D होगा इसको आप comment के रूप में लिखना ना भूले दोस्तो आपके comment का हम काफी बेसबरी सिंतिजार करते हैं, और हाँ इस वीडियो का जो आपको notes लेना हो या पर class 3 के किसी भी subject का आपको free notes लेना हो, तो दोस्तो आप हमारे telegram group telegram group का नाम है UNS Master Classes UNS Master Classes 2.0 ये जो channel है, telegram channel, इस पर जाके join कर ले, इस पर आपको notes मिल जाएंगे, और हाँ दोस्तों, यह वीडियो कैसा लगा, अपने feedback के feedback को comment के रूप में देना, ना भूले, मिलते हैं दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए, जैहिन